हेलो एवरीवन, सो इस वीडियो के अंदर Marks से रिलेटेड आप लोगों के जितने भी डाउट्स हैं उनका हम इस वीडियो के अंदर सॉल्यूशन करने वाले हैं और रीज़न देखेंगे कि आखिर क्या कारण है कि आप लोगों के Marks नहीं बढ़ बढ़ पा रहे, आपका सिलेबस भी कंप्लीट है और आपकी प्रैक्टिस भी आपने इनफ कर रखी है। तो आप वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा और आप टू एक्स में देख सकते हैं क्योंकि एग्ज़ाम टाइम है तो और आपको तभी चीज़ें समझ आएंगी अगर आप पूरा देखोगे, पर आप टू एक्स में देख सकते हो। और जितने भी लोग इस वीडियो से नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको डिस्क्रिप्शन में Link मिल जाएगा, Telegram चैनल का Link, वो आप ज्वाइन कर लेना, जिससे आपको चाहे आपको शॉर्ट नोट्स चाहिए या फिर जो पीडीएफ वगैरह जो भी और अदर मटेरियल चाहिए जो भी आपका एयरफोर्स से रिलेटेड आपको बेनिफिट करेगा वो आपको Telegram पे मिलेगा। ठीक है भाई, तो मैं स्टार्ट करता हूँ कि आखिर क्या क्या चीज़ें हैं क्या नहीं है। देखो ऐसा है कि Marks का जो सीन है कि आप लोगों ने प्रैक्टिस भी कर ली और जो है आपकी सिलेबस भी कंप्लीट है, फिर भी आप लोगों के Marks नहीं बढ़ रहे। उससे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि इस कैटेगरी में कौन-कौन बंदे आते हैं, मैं पहले उसको क्लियर कर दूँ कि जिससे आपको अपने माइंड में भी क्लियर आ जाए कि हाँ मेरे को क्या करना है क्या नहीं करना। तो देखो ऐसा है कि जिन लोगों के एक्स ग्रुप के अंदर, यहाँ पर मैंने लिख रखा है Marks, कि जिन लोगों के एक्स ग्रुप के अंदर 30 के आसपास Marks बन रहे हैं, देखो टोटल की बात कर रहा हूँ मैं, अगर 30 प्लस Marks बन रहे हैं 30 के आसपास तो फिर आप लोगों का ठीक है। मतलब आप लोगों को करना क्या है कि आपको मेरे जो पहले वीडियो बना रखे हैं मैंने और आगे मैं बना दूंगा और वीडियो बना रहा हूं कि आपको एक्स ग्रुप के अंदर फिजिक्स के अंदर क्या है, मैथ्स का ऑलरेडी वीडियोस है, आपको डिस्क्रिप्शन में भी Link मिल जाएगा उनका, और यहाँ पर आप आई बटन पे क्लिक करोगे ना तो भी आपको मिल जाएगी उनकी Link. और आप वैसे चैनल पर देख सकते हो, अभी हाल फिलहाल में ही बनाए हैं और थोड़े पुराने भी हैं वीडियोज़, तो आप उनको देखिए थोड़ा सा। अगर आपको और डाउट है जैसे फिजिक्स के से रिलेटेड है सेपरेट कि चलो फिजिक्स के अंदर क्या करना है, किन गलतियों का ध्यान में रखना है, Marks कम है तो क्या करें, Mock Test वगैरह सभी चीज़ें देखो मैं एकदम एकदम बेसिक इन्फॉर्मेशन एज ए दोस्त की तरह आप लोगों को एकदम सीधा सीधा समझा रखा है, और तो आप तो उनको देखेंगे तो और क्लियर हो पाएगा। ऑलरेडी अगर आप पहले से फॉलो कर रहे हैं तो आपको समझ आ रहा होगा। तो इसके अलावा फिर भी आपका डाउट है तो आप कमेंट में पूछना फिर मेरे को, ठीक है। अब जैसे वाई ग्रुप की बात करूँ तो वाई ग्रुप के अंदर आपके जैसे वही तीस बत्तीस आपके बन रहे हैं तो आपको ठीक है, आपको केवल प्रैक्टिस अपना और रिवीजन या फिर ऐसी चीज़ों को ज़्यादा ऊपर फोकस करना, आपको इसकी टेंशन नहीं लेनी कि मेरे Marks नहीं बढ़ रहे, ठीक है भाई। एक्स ग्रुप के अंदर आपके तीस बत्तीस बन रहे हैं तो आपका मतलब ठीक है, आपने सिलेबस भी अच्छे से कर लिया होगा। तो अब आपको बारीकियों पर ध्यान देना है कि मैं गलती क्या कर रहा हूँ एक तो, ठीक है। तो ये कैटेगरी है। अब इससे रिलेटेड Marks के ऊपर फोकस किन लोगों को करना है, मतलब ये टेंशन वाली बात किन लोगों को है जिनका ये डाउट है कि जैसे मेरे इंग्लिश के अंदर पाँच छः Marks ही आ रहे हैं केवल, फिजिक्स के अंदर सात आठ Marks ही आ रहे हैं केवल, कि मेरे को ज़्यादा लाना है। बिल्कुल सही बात है क्योंकि आपको सेक्शनल कट ऑफ भी क्लियर करनी है ना। तो और जैसे मान लो कि मैं टेक्निकल मैथ्स की बात करूँ एक्स ग्रुप के अंदर, उसके अंदर किसी को वीक है वो, तो उसके अंदर पाँच छः Marks आ रहे हैं, ठीक है।
और जैसे वाई ग्रुप वालों के लिए भी सीन है कि वाई ग्रुप वालों की, की इंग्लिश वीक है तो इनकी जो है रागा पोर्शन वीक है, तो रागा पोर्शन के अंदर ही फोर्टीन फिफ्टीन Marks ही आ रहे हैं, समझ रहे हो ना आप मेरे बात। तो अब देखो इसके अंदर कैलकुलेट करोगे आप तो एक्स ग्रुप के अंदर भी अगर मान लो कि आपके तीस बन रहे तो तीस के लिए जैसे मान लो कि फिजिक्स के अंदर ठीक बन रहा है आप लोगों का, लेकिन मैथ्स में नहीं बन रहा, इंग्लिश में ठीक बन रहा है, तो आपको जो वीक है उसी के ऊपर थोड़ा सा आपको उसकी कमांड बनानी है, मतलब उसकी सेक्शनल कट ऑफ क्लियर करने का आप ध्यान दो। तो जिन लोगों की ये वाली प्रॉब्लम है कि पाँच छः Marks आ रहे हैं, वो उनको ध्यान देने की ज़रूरत है, जो कि मैं अभी आपको आगे क्लियर करने वाला हूँ। जिनका ये इस तरीके से थोड़ा स्कोर है वो मेरे पहले वाली वीडियो देखें और मैं आगे भी बना रहा हूँ और उनको आप फॉलो करें अच्छे से। फिर इसके अलावा कोई डाउट है तो आप कमेंट में पूछना मेरे को, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो ऐसा है बात कि आप लोगों का सबसे पहले एक जिनके भी जितने भी एस्पिरेंट हैं उनके ठीक ठाक Marks Marks आ रहे हैं, तो आप लोगों को क्या होना चाहिए, आप लोगों के पास एक तो आपका सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए, जो कि मैं ऑलरेडी बता हुआ बताया हूँ आपको। एक मिनट, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा आप लोगों का सिलेबस कंप्लीट और प्रैक्टिस कंप्लीट। देखो इसका मतलब ये कंप्लीट का मतलब समझाता हूँ मैं आप लोगों को कि आखिर कंप्लीट का मतलब क्या है। आप लोगों को ये लग रहा होगा कि हाँ कंप्लीट है फिर भी Marks नहीं आ रहे, मैं उसका मतलब समझाता हूँ, फिर आप देखना कि अगर कमी है तो फिर उसको सुधारना, अपने आप Marks आपके बढ़ जाएंगे। तो देखो सब सिलेबस कंप्लीट का मतलब क्या होता है वो समझाता हूँ मैं आप लोगों को कि सब, सब सिलेबस कंप्लीट का मतलब ये होता है कि आप ये के एक पास तो नोट्स होनी चाहिए। देखो इतना कोई मैंडेटरी नहीं है कि आप लोग आपने खुद के लिखे हो, चाहे कोई अदर के हो या फिर आपने कोई जैसे हमारे Telegram से आपने पीडीएफ वगैरह भी डाउनलोड कर ली हो, वैसे हो आपके पास, लेकिन आपके पास कंप्लीट नोट्स होनी चाहिए और वो भी याद होनी चाहिए। यहाँ पर मैं लिख रखा हूँ, बहुत सारे बंदों के पास क्या है नोट्स तो हैं, वीडियो देख लिया, चलो Rs sir का देख लिया, चलो मान ला आप लोगों ने किसी भी या फिर जिस भी टीचर से आप फिजिक्स पढ़ रहे होंगे, फिजिक्स का मेनली लेके चलता हूँ मैं कि फिजिक्स का चलो आपने कोई भी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स आप ला या फिर मात्रक एंड विमा जैसे फर्स्ट चैप्टर है तो वो आप लोगों ने देख लिया, लेकिन केवल देखा है उसका कोई, फिर आपको तीन दिन बाद अगर पूछा जाए कि चलो इसकी जो है यूनिट बताओ या फिर इसकी वो बताओ तो वो याद नहीं रहती, तो वो गलती है सबसे बड़ी। आप लोगों को नोट्स आपके पास लिखे हुए हों या फिर पीडीएफ हो या फिर आपने प्रिंट करवा लिए हों, आपको कम से कम वो याद होनी चाहिए। केवल वीडियो देखने से या फिर लेक्चर लेने से फ़ायदा नहीं हो पाता है दोस्तों, ये थोड़ा रियलिटी है, तो आप देखना इसको, ठीक है। ये मैंने लिख भी रखा है आप लोगों के लिए यहाँ पर कि ओनली वीडियो देखने से सिलेबस कंप्लीट नहीं माना जाता है, वो उस कैटेगरी में नहीं आता। आपका एटलीस्ट अगर आप वीडियो भी देख रहे हैं तो हर वीडियो आप लोगों का कम से कम दो बार देखा हुआ होना चाहिए, दो बार उसकी प्रैक्टिस होनी चाहिए। अब आपके पास जितना भी टाइम है उसके अंदर आप उसी स्ट्रेटेजी के साथ अपनाइए कि जैसे मान लो कि आज आपने कोई क्लास ली, जैसे आप आज ने यूनिट एंड डायमेंशन का रिवीजन किया, फिजिक्स की बात कर रहा हूँ मैं, तो आज यूनिट एंड डायमेंशन का रिवीजन किया तो कल आपको यूनिट एंड डायमेंशन होने से पहले पंद्रह से बीस मिनट जितना भी आपको टाइम लगा उसको रिवीजन करना, उसके साथ साथ आपको अगले हफ्ते के पाँच दिन के अंदर उसको फिर से रिवीजन करना है। तो ये जो अभी आपके पास तीस दिन बच रहे हैं, बीस से पच्चीस दिन है, तीस तो कहाँ है, तो इस टाइम के अंदर आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेगी वो चीज़। अपने आप आप लोगों के Marks भी आपके इंक्रीज हो जाएंगे, आपको क्वेश्चंस भी करना आ जाएगा, सभी चीज़ें आपके लिए बेनिफिट करने लग जाएंगी, ठीक है भाई। अब देखो आगे मैं करता हूँ प्रैक्टिस, एक प्रैक्टिस से रिलेटेड भी है डाउट।
आप लोग फिर प्रैक्टिस में वही सीन आता है कि केवल वीडियो देखना या फिर जैसे आप लोगों की सबसे जो बिगिनर है जिनों का, जिनका फर्स्ट अटेम्प्ट है, उनको मैं बोल चुका हूँ, आप लोगों को बता भी चुका हूँ कि आप लोगों को क्वेश्चंस भी लिखने हैं। स्मार्ट अप्रोच है, देखो आपका वो कैटेगरी उस तरीके का है, जैसे आपका इलेवन ट्वेल्थ अच्छा खासा है तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप लोगों के वैसे याद हो जाएगा। पर जिनका वीक है उनको उस उन क्वेश्चंस भी लिखने होंगे, क्योंकि जब तक आप क्वेश्चंस नहीं लिखोगे तब तक आपको ये चीज़ें याद नहीं होंगी। केवल आप वीडियो देख लोगे कि हाँ चलो हो गया। जैसे मैं Rs sir के केस में बताता हूँ कि वहाँ से जब लड़के पढ़ते हैं तो वो क्या करते हैं कि जैसे आप सर ने की क्लास देखी, सत्रह अठारह क्वेश्चन करवाते हैं, आज देख ली बस, फिर उसको नहीं देखेंगे। फिर कि हाँ यार मैंने तो यूनिट एंड डायमेंशन की क्लास भी ले ली, प्रैक्टिस भी कर ली, फिर भी Marks नहीं आ रहे। आपको एक एक क्वेश्चन याद होना चाहिए। अगर मैं किसी भी टीचर की बात करूँ आज के टाइम पे, तो आपका हर टीचर के अगर आपको पूछा जाए कि उस चैप्टर के अंदर उस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, वो आपको याद होना चाहिए। तभी आप जो है जितना कंटेंट आपको ऑलरेडी प्रोवाइडेड है वो जब तक आपको याद नहीं होगा ना, तब तक आप एडवांस नहीं जा पाओगे, एक्स्ट्रा नहीं जा पाओगे। तो कम से कम जो टीचर का कंटेंट आपको मिला हुआ है वो आपको अच्छे से याद होगा ना, तो फिर जैसे मान लो कि आपको जैसे बहुत सारे बंदे बोलते हैं कि इस, उस टीचर का पढ़ाया हुआ नहीं आता, उस टीचर का पढ़ाया हुआ नहीं आता, तो देखो टीचर के ऊपर रिलाई ना होकर आप लोग जो टीचर ने करवाया, टीचर के पास टाइम लिमिट भी होती है, तो जो, जो, जो टीचर ने करवाया वो आप लोग कंप्लीट करने के साथ साथ फिर आप एडवांस जाइए कि मेरी क्या कमी है, मेरे को नोट्स याद नहीं हो रहे या फिर प्रैक्टिस में कमी है। तो जैसे प्रैक्टिस के लिए ऑलरेडी मैं क्वेश्चंस वगैरह सेंड कर रखे हैं मैंने Telegram पे, वहाँ से आप और प्रैक्टिस कर सकते हो, या फिर जैसे यूट्यूब पर भी करवाते हैं बहुत सारे टीचर्स प्रैक्टिस वगैरह, वो कर सकते हो। तो ये आपके लिए एडवांस इंप्रूवमेंट है। आपको अभी ये देखना है कि जो चीज़ें यहाँ पर फॉलो मैंने बताई हैं ये सिलेबस के रिगार्डिंग, वो आपने की या नहीं की। अगर आपने पूरा बैच, जैसे बैच पिछली वीडियो में मैंने बताया था, अगर आपने बैच कंप्लीट नहीं किया, हर वीडियो को आपको कम से कम पूरा बैच आपका, हर वीडियो हर टॉपिक आपका दो से तीन बार जब तक नहीं होगा ना, तब तक आपको बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। अगर आपने एक दो बार ही किया है अभी तक, तो भी आपके पास टाइम है, इसके अंदर करो, उनको बार बार कीजिए प्रैक्टिस, बार बार रिवीजन कीजिए आप उनका। स्कोर की मैं बात कर रहा हूँ कि स्कोर के ऊपर ज़्यादा ना फोकस ना करके, जब आपका इतना स्कोर बन रहा है इसके आसपास तो बेनिफिट हो, सफिशियंट है, कोई दिक्कत नहीं है। स्कोर के ऊपर आप इतना ज़्यादा फोकस ना कीजिए, आप ये कीजिए कि आपका इस पोर्शन में अगर आपकी सभी चीज़ें की हुई हैं कि आपका सिलेबस कंप्लीट कैसा है, आपके नोट्स लिखे हुए लिखे हुए होने चाहिए या फिर याद होने चाहिए आपको अच्छे से। प्रैक्टिस के अंदर आपकी खुद की हाथों से एक दो बार, दो एक एक क्वेश्चन को दो दो बार किया हुआ होना चाहिए। जैसे मान लो कि मैं बता दूँ हर टीचर कि अगर फिजिक्स की मैं बात करूं तो जैसे डब्ल्यू पी है, वर्क पावर एनर्जी, चलो ये ले, या फिर ग्रेविटेशन ले लेते हैं हम, ये मान लीजिए ग्रेविटेशन की मान लो कि आपका ग्रेविटेशन के मिनिमम सत्तर क्वेश्चन आप मान के चलो कि हर टीचर सत्तर क्वेश्चन करवाता है, आप पूरे प्लेटफॉर्म पे देखोगे तो हर किसी पे, तो सत्तर क्वेश्चन कम से कम आपके दो बार कंप्लीट होंगे ना, तो अभी जितना टाइम है इसके अंदर आप दो बार और कर लोगे तो मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ कि अगर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे क्वेश्चन बनता है तो कोई दिक्कत नहीं, अदरवाइज आप उसको हैंडल कर लोगे अच्छे से। फिर देखो स्कोर का एक डाउट ये है कि ये जो मैंने लिख रखा है ना Mock Test वाला, वो मैं ऑलरेडी वीडियो में क्लियर कर चुका हूँ, वो मैं और बता देता हूँ। देखो स्कोर का एक सीन और है कि क्या पता आप लोगों ने सिलेबस भी कर लिया, सब चीज़ें कर ली, लेकिन ये आपके इसको भी आपको क्लियर करना पड़ेगा। वो क्या चीज़ है कि आप Mock Test लगा रहे हो तो किस प्लेटफॉर्म से लगा रहे हो। देखो ऐसा है कि आप Rs sir से जैसे मान लो कि पढ़ रहे हो, फिर आप टेक्स्ट बुक पर मॉक लगा रहे हो तो Rs sir के मॉक में आपके Marks आएंगे लेकिन टेक्स्ट बुक पर नहीं आएंगे, ठीक है। क्योंकि देखो मैं ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूँ कि एयरफोर्स का जो लेवल रहता है वो किसी को पता नहीं रहता है। एक एक्सपेक्टेड हम बेस पर लगा सकते हैं कि हाँ कि ऐसा ऐसा हो सकता है, या फिर जैसे रिव्यू मिलता है लड़के एग्जाम देने के बाद, तो प्लेटफॉर्म का बहुत ज़्यादा रोल रहता है इसके अंदर। तो फिर वो ये चीज़ आ जाती है कि आपको स्कोर पर ज़्यादा फोकस नहीं करना, फोकस आपको इस पोर्शन पर करना है कि आपकी सिलेबस अच्छे तरीके से करो, रिवीजन करो उसका बार बार और उसकी इनफ प्रैक्टिस करो, बस इतना ही करना आप लोगों को। अगर इतना इसके आसपास स्कोर बन रहा है आपका तो ब्रिलियंट है, कोई दिक्कत नहीं है, अभी आपके पास काफ़ी टाइम है। राइट अप्रोच देखो Mock Test की, राइट अप्रोच ऐसी होती है कि जैसे आपने क्या किया कि आपके जैसे इंग्लिश में पाँच छः Marks आ रहे हैं, तो आप क्या करोगे कि इंग्लिश का मॉक लगाते बस आप केवल ये देखोगे, आप ये नहीं देखोगे कि बीस मिनट में बीस क्वेश्चन है तो मैं एक एक क्वेश्चन के साथ देखूं, उसको देखूं, उसको सही करने की कोशिश करूं, उसके कॉन्सेप्ट समझूं कि क्या पूछ रहा है वो। जैसे मेरे पास पैसेज है तो पैसेज को अच्छे तरीके से पढ़ूँ, उनको सही करने की कोशिश करूँ। ये कोशिश नहीं करोगे आप लोग। आप लोग क्या करोगे कि आप केवल ये देखो कि फटाफट से मॉक मैं कंप्लीट करूँ और मैं ये देखूँ कि मेरे Marks कितने आए। फिर जैसे Marks कम आएंगे फिर हम पूछने लग जाएंगे इधर उधर, जहाँ पर भी हमें कोई भी मिलेगा बस कि मेरे Marks नहीं आ रहे, मेरे Marks नहीं आ रहे। आपको जब सेवेंटी मिनट्स मिल रही है ना, तो सेवेंटी मिनट्स के अंदर ही आप लोगों को, सॉरी सेवेंटी क्वेश्चन है, सिक्सटी मिनट हो जाती है गलती, तो सिक्सटी मिनट मिल रही है जैसे एक्स ग्रुप के अंदर, तो आपको सिक्सटी मिनट पूरी देनी है उसको, पूरे मॉक को, तभी आप जो है उसके अंदर आप चाहिए, आपको नहीं आ रहा तो आप बैठे रहिए, कोई दिक्कत नहीं, आप सोचते रहिए उसको कि कैसे होगा क्या होगा, लेकिन आप पूरा टाइम देना है। वाई ग्रुप वालों को भी पूरी टाइम देना अपना, समझ रहे हो ना मेरे बात। तो आपका पैंतालीस मिनट जो है वाई ग्रुप वालों का, उसका कंप्लीट देना है आप लोगों को, अदरवाइज फिर आपको नहीं दोगे तो फिर यही चीज़ आएगी आप लोगों को। Analysis last and final analysis ऐसा है कि जो आपने गलती की उसका जब तक आप एनालिसिस नहीं करोगे, कि जैसे आपने पिछले मॉक में पाँच नंबर आए आपके, तो आप देखो कि कौन सा पोर्शन में गलत हो। अगर आप वोकैब पोर्शन में गलत तो आपके नेगेटिव ज़्यादा हो रहे होंगे, ये भी तो हो सकता है रीजन। तो जब तक ये रीजन आप डिफाइन नहीं करोगे, वो रीजन कब आएगा जब आप एनालिसिस करोगे। आप देखोगे पूरे मॉक को देखोगे कि कहाँ मेरे Marks नहीं बन रहे, कहाँ नहीं बन रहे, जहाँ नहीं बन रहे उनको उसके ऊपर आपको काम करना पड़ेगा। तो ये सब चीज़ें करना क्या आप लोगों को, लास्ट एंड फाइनल बता देता हूँ आप लोगों को। जिन लोगों की ये पाँच छः वाला सीन है, पाँच छः Marks आ रहे हैं फिजिक्स जिनमें भी, तो वो आप लोग मैं यहाँ पर आई बटन पे डाल दूंगा और डिस्क्रिप्शन में Link डाल दूंगा सभी वीडियोज़ की। ऑलरेडी Playlist आप चैनल पर जाके देखोगे तो, तो सभी वीडियोज़ देखने हैं आप लोगों को। सबसे पहले तो इंग्लिश का भी वीडियो है, फिर समझ नहीं आता है तो आप लोग मुझसे Telegram पे पूछ सकते हो, जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा है Vayu Yoddha, ये इसकी Link है डिस्क्रिप्शन में और चैनल की भी Link है, ठीक है। तो वहाँ पर आप पूछ सकते हो, लेकिन आपको वीडियो कम से कम देखना है, ठीक है।
उसके बाद क्या करना आप लोगों को, जैसे आप लोगों का ये वाली कैटेगरी है तो उनको केवल और केवल अपनी गलतियों को देखना है, एनालिसिस करके, और फिर उसके ऊपर काम करना है। सिंपल सी चीज़ है, ज़्यादा कुछ नहीं है, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आराम से बिल्कुल पॉजिटिविटी के साथ पढ़ते रहिए। कोई डाउट रहता है आप लोगों का इस वीडियो के बाद भी कि नहीं ऐसा ऐसा सीन है आपका, पर्टिकुलर कोई डाउट हो कि नहीं यार मुझे ऐसा हो रहा है, मैं आपने जो बताई जो गलतियाँ बताई वो भी नहीं कर रहा मैं, और जो आपने सही चीज़ बताई वो सब कर रहा हूँ, फिर भी मेरा ये डाउट है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो नीचे, ठीक है। और आप चैनल ज्वाइन कर लेना, Telegram चैनल और ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना आप, ठीक है मेरे दोस्तों। तो आप लोगों से मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। अभी दो तीन वीडियो में फटाक जितना जल्दी हो सके देखो उतना जल्दी मैं, क्योंकि एग्जाम टाइम है तो जितना जल्दी मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूँगा उतना जल्दी आप लोगों के लिए बेनिफिट रहेगा। फिर लास्ट टाइम में देखो पाँच दिन की स्ट्रेटेजी ये वो सब चीज़ें, उनसे मेरे हिसाब से तो देखो किसी को बेनिफिट होता नहीं है। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जितने ज़्यादा आप लोगों के डाउट्स मेरे पास आए उनको मैं कलेक्ट करके जितना जल्दी हो सके फिजिक्स जितने भी चीज़ें हैं उन पर वीडियोस बनाऊं। मैं ऑलरेडी बनाए हुए हैं, लेकिन मैं और कोशिश कर रहा हूं कि और आप लोगों की सभी चीज़ें क्लियर हो सके। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।